Hello student, welcome to online class. Today we will start chapter 2 Economics People as Resource संसाधन के रूप में मानव या लोग जो लोग जो कैसे रिसोर्स है ह्यूमन कैपिटल के बारे में हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में कि मानव कैसे पीपल एज ए रिसोर्स किस तरह से है। इसका जो ओवरव्यू है उसमें दिया गया है कि the chapter people as resource is an effort to explain population as an asset for the economic economy rather than a liability. मतलब इसमें क्या कहा गया है कि जो पिछले चैप्टर में जो हमने पढ़ा था the story of village Palampur, resources को पढ़ा था हमने कि कौन वहाँ पे किस तरह से कैपिटल ह्यूमन की कैपिटल्स पढ़ी थी सारी, जो नीड्स थी वो सब पढ़ी थी हमने, ठीक है। तो उसमें क्या था, कौन कौन से रिसोर्स जो कैपिटल थी या रिसोर्स थे, कैपिटल थी, लैंड थी, ठीक है, जो लैंड क्या था, फिक्स था, लेबर था, फिजिकल कैपिटल और ह्यूमन कैपिटल। ये जो हमारा चैप्टर है वो क्या है, पूरा का पूरा ह्यूमन कैपिटल यानी कि ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर डिपेंड है। इसमें बताया गया है फैक्टर ऑफ, हमने जो पढ़ा था फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन में चार टाइप पढ़े थे ये, ठीक है। उसके बाद population as assets, population as assets, assets for the economic rather than a liability. जो पॉपुलेशन है वो क्या है, एसेट है, यानी कि एसेट का मीनिंग, एसेट, एसेट का मीनिंग होता है कमाऊ, यानी कि जैसे मान लो आपने कोई मशीन खरीदी, ठीक है, और उस मशीन को मान लो आपने क्या है, कौन सी मशीन खरीदी, कपड़े बनाने की मशीन खरीदी, और आप क्या है उसमें कपड़े बना रहे हो, ठीक है, और आपने बहुत सारे कपड़े बनाए और उन्हें बेच दिया। अब आपने वो कपड़े बेच दिए तो उससे क्या हुआ, आपको कमाई हुई, आपको फ़ायदा हुआ, यानी कि एसेट हुआ। और यही यदि वो मशीन जो आपने खरीदी है वो क्या है, वो किसी काम की नहीं है, मतलब उसके पुर्जे क्या है वो बार-बार ख़राब होते जा रहे हैं, आपका काम नहीं हो रहा है, ठीक है, और आपका उस पर क्या है, हर रोज़ या महीने के हज़ार या पाँच हज़ार रुपये उस पर लग रहे हैं, तो वो आपके लिए क्या है, लाइबिलिटी बन जाती है, लाइबिलिटी का मीनिंग, और एसेट होता है कमाओ, ठीक है। फिर अब क्या है, population become human capital when there is investment made in the form of education, training and medical care. मतलब क्या है, population become human capital when there is investment made in form of education, training and medical care. मतलब जो हमारा ह्यूमन कैपिटल है, पॉपुलेशन है, उसको क्या है, ह्यूमन कैपिटल बनाने के लिए हमें क्या उसमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। इन्वेस्टमेंट अब कैसी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, मान लो कि हमने कोई मशीन खरीदनी है तो उसके लिए हमें पैसे लगाने हैं, वैसे ही हमें इन्वेस्टमेंट जो हमारे पीपल है, लोग है, पॉपुलेशन है, उसको क्या है अच्छी जो क्या है एजुकेशन प्रोवाइड करवानी है, ट्रेनिंग करवानी है, मेडिकल केयर उनका रखना है। तो ये सब क्या हो जाता है, एक तरह की उनके ऊपर इन्वेस्टमेंट हो जाती है, जिससे कि क्या है, वो क्या उसमें मान जो मनुष्य है उनमें क्या है, स्टॉक ऑफ स्किल जो and productive knowledge embodied in them, उसके अंदर क्या है स्किल्स बन जा, बहुत सारी स्किल्स सीख लेता है जिनका कि वो आगे जाकर प्रयोग करता है। अब इसमें क्या है कि जो क्या है मैं ये सब देने के बाद क्या है, जब हम उनको अच्छे से इन्वेस्टमेंट करेंगे, अब क्या है ह्यूमन एज रिसोर्सेज, मतलब ह्यूमन जो है वो रिसोर्सेज किस तरह से है, कैसे है, कैसे बना सकते हैं हम ह्यूमन को रिसोर्सेज, इसको हम सम, समझेंगे। जैसे मान लो ह्यूमन कैसे रिसोर्स है, आपके पास क्या है गोल्ड, बहुत सारा गोल्ड है और किस उसमें मिला है आपको गोल्ड मिलता है हमें जो है मिनरल्स है गोल्ड, तो गोल्ड और के फॉर्म में हमें मिलता है, मतलब मिट्टी के साथ, ज़मीन में क्या है मिट्टी के साथ हमें वो मिलता है फॉर एग्जांपल के लिए। तो क्या है जब ह्यूमन के पास स्किल होगी, ह्यूमन जो अपनी स्किल का प्रयोग करेंगे उसको गोल्ड को क्या है मतलब गोल्ड को मिट्टी से अलग करके उसको उसे क्या करेंगे अच्छे से साफ करके अलग से रखेंगे, तो वो क्या हुआ एक स्किल हुई, मतलब ह्यूमन के पास स्किल है इसलिए ह्यूमन क्या है एक रिसोर्स है। अब investment, investment investment in human capital yield, investment in human capital through education, training, medical care yield a return just like investment in physical capital. मतलब क्या है कि जिस तरह से हम फिजिकल कैपिटल के ऊपर जो है अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं, जैसे हम फिजिकल कैपिटल के मान लो कि हमने क्या है लैंड फॉर एग्जांपल के लिए लैंड लिया है, फिक्स लैंड ले लिया है और उस पर उसके ऊपर क्या है हमने एक बहुत बड़ी बिग जो है बिल्डिंग बना दिया या होटल बना दिया। अब वो होटल बना दिया है, अब उसका काम क्या है कि वो हमने किराए पे दे दिया या होटल है उसमें बहुत सारे लोग आते हैं और रेस्टोरेंट टाइप का, तो इन्वेस्ट तो कर दिया है, अब क्या है वो हमें क्या दे रहा है रिटर्न में रिजल्ट दे रहा है फिजिकल का कि इससे हमें कम, इसलिए हमारा क्या बन गया है होटल या बड़ी बिल्डिंग किराए पे दे दी, ये सब हमारा क्या बन गया इनकम का साधन बन गया, रिसोर्स बन गया। इसी तरह ह्यूमन कैपिटल को भी क्या है इन्वेस्टमेंट करेंगे हम उनकी एजुकेशन के ऊपर, ठीक है, उनकी एजुकेशन के ऊपर उन्हें अच्छी ट्रेनिंग देंगे, मेडिकल केयर देंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपके जो एग्जाम्पल क्या है, ये एक रियल बात है कि आपके पेरेंट्स क्या है, आपके ऊपर क्या कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। इन्वेस्टमेंट का मतलब ये नहीं कि आपके ऊपर आपको पैसे दे रहे हैं, कि आपको अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड करवा रहे हैं, उस अच्छे स्कूल में भेज रहे हैं, ठीक है, आपको ट्रेनिंग करवा रहे हैं, जैसे आपकी ग्रेजुएशन होगी उसके बाद आपको ट्रेनिंग करवाएँगे, ये सब क्या है, इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। तो उससे क्या है, जब आपको गुड एजुकेशन मिल जाएगी, अच्छी एजुकेशन मिल जाएगी, तो आपका क्या है, डेवलपमेंट आपकी इसके साथ साथ क्या होगी, स्किल डेवलपमेंट होगी। साथ में ट्रेनिंग है कि जैसे मान लो कि आपके पेरेंट्स आपको कार सिखा रहे हैं चलाना, कार ड्राइविंग की ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो क्या है, इमरजेंसी कभी हो जाए तो क्या है, आप उसका जो यूज़ कर सकते हैं इमरजेंसी। मेडिकल केयर, जैसे आप बीमार हो जाते हैं, अभी आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आप बीमार हो जाते हैं, तो आपके पेरेंट्स क्या है, आपको अच्छे डॉक्टर के पास ले जाते हैं, आपको अच्छा फूड प्रोवाइड करवाते हैं हर तरह से, ठीक है। तो ये सब क्या है, इसीलिए तो अगर ह्यूमन के ऊपर अच्छे से इन्वेस्टमेंट किया जाए तो क्या है, वो क्या बनेगा, अच्छे रिजल्ट फॉर्म करेगा। जैसे डेवलपमेंट ह्यूमन रिसोर्स, जो ह्यूमन रिसोर्स किया है वो क्या है, डेवलपमेंट हो जाएगी और डेवलपमेंट हो जाएगी। जैसे क्या होगा उसमें, This can be seen directly in the form of higher incomes earned because of higher product productivity of the more educated or the better trained person, as well as the higher productivity of healthier people. जब अच्छे स्वस्थ मनुष्य बनाएँगे, मतलब हेल्थ अच्छी होगी पीपल की, जो हमारी पॉपुलेशन है, जैसे मानो हमारी कंट्री की वो 120 करोड़ 120 करोड़ पॉपुलेशन या 30 करोड़ के आसपास जो पॉपुलेशन है, उसको जब हम अच्छी एजुकेशन देंगे और अच्छी उनकी डेवलपमेंट के लिए इन्वेस्टमेंट करेंगे और अच्छी हेल्थ का उनकी ध्यान रखेंगे, साथ में हेल्थ केयर का ध्यान रखें, मेडिकल केयर वगैरह देते रहेंगे, उनको ट्रेन करेंगे, तो क्या हो, वो जब अच्छे एजुकेटेड हो जाएँगे तो बेटर ट्रेन हो जाएँगे पर्सन जो है वो क्या करते हैं, हायर, उनसे क्या है हमारी हायर इनकम होगी, ठीक है। क्या होगा, डेवलपमेंट रिसोर्स, हायर इनकम होगी, मतलब हायर इनकम हर पीपल की हायर इनकम होगी तो क्या है, जो हमारे कंट्री की भी है उसकी भी क्या है, साथ साथ डेवलपमेंट होती रहेगी। एडवांटेज आगे क्या है, एडवांटेज ऑफ टू सोसाइटी, मतलब जो सोसाइटी है, सोसाइटी में रहने के लिए भी क्या है, बहुत सारी एडवांटेज जो है होगी। मतलब जो अच्छा वेल एजुकेटेड पर्सन होगा उसकी जो थिंकिंग है वो भी क्या है, अच्छी होगी, और एक दूसरे के साथ क्या है वो अटैचमेंट या दूसरे के साथ क्या है समझदारी से काम लेंगे, ठीक है। फिर क्या है, सुपेरियर अदर रिसोर्सेज हाउ, मतलब कि जो सुपा जो ह्यूमन रिसोर्सेज है वो क्या है, सुपेरियर है, सब रिसोर्सेज से क्या है, इम्पोर्टेंट है, सबसे क्या है ऊपर वाला जो रिसोर्सेज है वो क्या है, ह्यूमन रिसोर्सेज है। Like land to physical capital, जो भी हमारा लैंड है, जब ह्यूम ह्यूमन को क्या है जैसे for example by spending resource on education and health for all, training of industrial and agricultural worker in the use of modern technology, useful scientific research and so so on. मतलब क्या है, जब लोगों को क्या है अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड करवाई जाएगी, सब तरह के क्या है लोग वेल एजुकेटेड हो जाएँगे, उनकी क्या है अच्छी सी ट्रेनिंग दी जाएगी, तो हर जो जो भी बाकी रिसोर्सेज है वो उनका अच्छे से यूज़ कर सकते हैं, उनको उनमें क्या है मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकते हैं। जैसे एग्रीकल्चर में वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी को अपना सकते हैं, इंडस्ट्रियल एरिया एरिया को प्रोवाइड जो है बढ़ा सकते हैं इन्वेस्टमेंट अगर हम ह्यूमन कैपिटल में करते हैं तो। ह्यूमन कैपिटल क्या है, जो ह्यूमन है वही क्या है, जो है ह्यूमन है वही सबसे इम्पोर्टेंट रिसोर्स बन जाता है, जो बाकी सब रिसोर्स का क्या करता है, यूज़ करता है। ठीक है, ये था हमारी थोड़ी इंट्रोडक्शन थी कि ह्यूमन रिसोर्स कैसे है, मतलब क्या है। जैसे हमने पिछले चैप्टर में ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में पढ़ा था और इस चैप्टर में भी दिया है green revolution versus IT revolution. इस चैप्टर में आईटी रेवोल्यूशन का मीनिंग है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रेवोल्यूशन। मतलब क्या है कि जो इंफॉर्मेशनल टेक्नोलॉजी है वो क्या करती है, जो भी अदर कंट्री की है, फॉरेन फॉरेन कंट्री की क्या है, हमें रिटर्न्स प्रोवाइड करवाती है। मतलब वहाँ की जो, जैसे हमने यहाँ कुछ प्रोडक्ट बनाया, मान लो हमने पेन बनाए या मान लो हम हमारे पास बहुत सारा गोल्ड है, तो क्या है आई आईटी रेवोल्यूशन के द्वारा क्या है अदर कंट्री में हम अपने गोल्ड की क्या है सप्लाई कर सकते हैं और उसके बदले में क्या है हमारी अच्छी इनकम होगी और इससे क्या है हमारा जो स्तर है वो क्या हो ऊँचा हो गया है। ठीक है, जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन में क्या हुआ था कि उसमें जो एग्रीकल्चर की मॉडर्न जो टेक्नोलॉजी है, न्यू टेक्नोलॉजी को अपनाया गया था, जिससे क्या है लैंड में जो एग्रीकल्चर है, फार्मिंग है, उसकी क्या हुई थी, उसमें इंक्रीज हुआ था बहुत ज़्यादा। जैसे जहाँ पर टेन क्विंटल गेहूँ गेहूँ या वीट्स राइस होते हैं, वहाँ पर फिर उसके दुगने तिगुने हमें जो प्रोडक्ट मिल रहे हैं। इसी तरह आईटी से भी, और आईटी को क्या है ह्यूमन पीपल ने ही क्या किया है, इसको डेवलप किया है। ठीक है, फिर आगे what we are doing to study in this chapter. अब हम इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ेंगे उसके बारे में थोड़ी सी डिटेल दी गई है। इसमें हम पढ़ेंगे स्टोरी ऑफ सकाल एंड विकास की स्टोरी पढ़ेंगे कि वह किस तरह से क्या काम करते हैं या कैसे वो डेवलप हुए या किस तरह के वो लोग थे। ठीक है, फिर है इकोनॉमिक की economic activity by man and women, और इकोनॉमिक एक्टिविटी जो मैन मैन एंड वुमेन है, गर्ल और बॉय है, उनके द्वारा जो इकोनॉमिक एक्टिविटी आर्थिक क्रियाकलाप है वो कैसे किए जाते हैं। फिर है क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन, पॉपुलेशन की जो क्वालिटी है, हमारी कंट्री है इतने सारे मतलब 130 करोड़ की जो पॉपुलेशन हमारी कंट्री में, उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि क्या कितनी वो एजुकेटेड है और उनकी हेल्थ कैसी है, अगर और उनको कैसे हम हेल्दी बना सकते हैं। इसके बाद हम अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में पढ़ेंगे कि अनएम्प्लॉयमेंट मतलब बेरोज़गारी को कैसे दूर करना है या बेरोज़गारी है क्या चीज़। और पढ़ेंगे हम इंक्लूडिंग कंक्लूडिंग स्टोरी, स्टोरी की कंक्लूडिंग पूरी स्टोरी जो है इसका हम कंक्लूजन भी इसमें निकालेंगे। ठीक है, तो आज, आज हम इसमें साथ में स्टोरी ऑफ सकाल एंड विकास की स्टोरी को रीड कर लेंगे। जैसे story of Sakal, there were two friends Bilas and Sakal living in the same village Som Sempur. मतलब जो सकाल और बिलास है वो फ्रेंड है दो, और वो एक, एक ही गांव में रहते हैं। Sakal was a twelve year old boy, जो सकाल है वो बारह साल का है। His mother Sheila looked after domestic chores, और जो उसकी मा-, माता है वो क्या है, घर में कामकाज करती है। His father Buta Chaudhary worked in an agriculture field, और उसके पिताजी क्या काम करते हैं, खेत का काम करते हैं। Sakal help his mother in domestic chore, और जो सकाल है वो घर के कामकाज में अपनी माँ का हाथ बटाता है। He also looked after his younger brother Jitu and sister Setu. वह क्या है, अपने छोटे भाई, भाई बहन जो जीतू और सीतू उनका क्या रखता है, ख्याल रखता है, देख, देखभाल करता था। His uncle Shyam had passed the matriculation examination but was sitting idle in the house as he had no job. जो उसके अंकल हैं श्याम, वह क्या है, टेंथ मैट्रिक पास है बस, बट उनको कोई जॉब नहीं मिली है और वो क्या है, घर में खाली बैठे रहते हैं। Buta and Sheila were eager to teach Sakal, और जो बूटा और शीला चाहते थे कि उनका बेटा जो सकाल है वो भी क्या करे, टीच करे, पढ़े, पढ़े, पढ़े और लिखे। They forced him to join the village school which he soon joined. और वह क्या है, उस गांव पढ़े लिखे और स्कूल, वह उस पर गांव में स्कूल के नाम लिखने के लिए जोर देते हैं अपने बेटे को कि तुम स्कूल ज्वाइन कर लो। He started studying and completed his higher secondary examination. वह क्या है, फिर उसने क्या है, स्कूल ज्वाइन किया और उसने अपनी जो है सेकेंडरी एजुकेशन माध्यमिक परीक्षा क्या है पास कर लिया, जो एजुकेशन वो ले ली थी। His father pressured, pressured him to continue his study. उसके पा-, पापा जो है वो बूटा चौधरी, उन्होंने क्या है उस पर प्रेशर किया कि आप जो है अपनी स्टडी को कंटिन्यू करें अपने बेटे को। He raised a loan for Sakal to study a vocational course in computer. तो उन्होंने क्या है अपने बेटे को कंप्यूटर का जो वोकेशनल कोर्स है उसको लेने के लिए क्या है लोन लिया। Sakal was meritorious and interested in studies from the beginning. जो सकाल है उसे क्या है पढ़ना शुरू किया और क्या है उसको क्या है व्यवसाय सक, सकाल क्या है उसको स्टार्टिंग में आरंभ में पढ़ाई में क्या थी इंटरेस्ट था, स्टडी में इंटरेस्ट लेता था वो, इंटरेस्टेड था बिगनिंग में। With great vigour and enthusiasm he complete his course. और उसने क्या है उसने बड़े अपने लगन के साथ, मन के साथ क्या है संकल्प के साथ जो है अपना जो कोर्स है उसे पूरा कर लिया। After some time he got a job in a private firm. और कुछ समय के बाद क्या है उसे एक प्राइवेट फर्म कंपनी में क्या है नौकरी मिल गई। He even designed a new kind of software. और उसने क्या है एक नए प्रकार का जो सॉफ्टवेयर क्या है डिजाइन किया। His software helped him increase the scale of the scale of the firm. और जो वो सॉफ्टवेयर था वो क्या है बिक्री में बढ़ाने के लिए सहायता मिली उसको। His boss acknowledged his service and rewarded him with a promotion. और जो उसके जो बॉस थे उस उन्होंने क्या है सकाल को क्या है उसका जो ये है उपलब्धि थी जो उसने बनाया था, डिज़ाइन सॉफ्टवेयर बनाया था, जिससे कि क्या है कंपनी की बहुत ज़्यादा बिक्री में सहायता मिली, उसकी जो है कमाई ज़्यादा होने लगी। तो उससे प्रसन्न होकर उससे वो हैप्पी हुआ और उसे क्या है प्रमोट कर दिया सकाल को। अब हम दूसरी स्टोरी पढ़ेंगे, स्टोरी ऑफ विलास। अब विलास की स्टोरी क्या है। Vilas was an eleven year old boy residing in the same village as Sakal. जो विलास वो भी क्या है सकाल के विलेज में ही रहता है और वह ग्यारह साल का है। Vilas father Mahesh was a fisherman. उसके पापा क्या है मछली पकड़ने वाले होते हैं, ठीक है, मछुआरे थे। His father passed away when he was only two year old. और क्या है तो जब वह दो वर्ष का था तो उसके पिता क्या है पास्ट अवे, मतलब उनकी डेथ हो गई थी। His mother Geeta sold fish to earn money to feed the family. जो उसकी मम्मी है गीता वो क्या है फिश को बेचकर क्या है मनी को अर्न करती थी और अपनी फैमिली के लिए भोजन बनाती थी। जैसा कि ये देखो यह है इधर विलास और उसकी mom. She bought fish from the land owner's pond and sold it in the nearby mandi. जो क्या थी, वह क्या करती थी, जमींदार के तालाब में जो है मछलियाँ, लैंड ओनर्स के तालाब में मछलियाँ पकड़ती थी और उन्हें क्या है नज़दीकी मंडी में बेचती थी। She could earn only R S one fifty a day by selling fish. वह क्या है सिर्फ वन फिफ्टी रुपीज़ ही डे के कमा पाती थी। Bilas become a patient of artha arthritis. जो बिलास था क्या था वो गठिया का रोगी बन गया था वो, क्योंकि उसे पेशेंट था किसका, गठिया अर्थराइटिस का। His mother could not afford to take him to the doctor. और जो उसकी माँ है उसे क्या है, वह पैसे नहीं थे कि वह उसका इलाज करवा सके, किसी भी डॉक्टर के पास वह ले जा सके। He could not go to school either. और वह क्या है स्कूल भी नहीं जा सका। He was not interested in study. और उसकी पढ़ने में रुचि नहीं थी। He helped his mother in cooking and also looked after his younger brother Mohan. और वह क्या है खाना बनाने में अपने मतलब कुकिंग फूड खाना बनाने में अपनी मम्मी की हेल्प करता था और अपने भाई छोटे भाई मोहन की देखभाल करता था। After some time his mother fell sick and there was no one to look after her. और क्या है कुछ टाइम के बाद क्या है उसकी माँ बीमार पड़ गई और उनकी जो देखभाल करने के लिए कोई दूसरा नहीं था। There was no one in the family to support them. और उनकी फैमिली में क्या है सपोर्ट करने वाला कोई नहीं था और ना ही उनकी कोई सहायता करने वाला था। Bilas too was forced to sell fish in the same village. जो विलास है वो क्या करता था, उसी गांव में मछलियाँ बेचने के लिए बाध्य हुआ, मतलब वही वो मछलियाँ बेचा करता था। He like his mother earned only a meagre income. और उसकी माँ, माँ की तरह वह भी क्या है इतना ही कमा पाता था जितना कि उसकी माँ की, जिससे उसकी फैमिली की क्या हो सके पालन पोषण जो है हो जाए। वह सिर्फ इतना ही कमा पाता था। इससे क्या हुआ, मतलब ये स्टोरी हमने पढ़ी तो जैसे जो तो साकाल था उसके पेरेंट्स ने लोन लेकर क्या है अपने बेटे को उसको सपोर्ट करने वाले सब थे, मतलब उसके इसके ऊपर उसके जो इन्वेस्टमेंट करने वाले थे, इसलिए क्या है उसका जो डेवलपमेंट है वो बहुत अच्छा हुआ और वह उसे अच्छी जॉब मिल गई। और जो बिलास था वो क्या है एक पुअर फैमिली से बिलोंग करता था, जिस वजह से क्या है उसके, उसके पिता भी क्या है जब वो सिर्फ दो साल का था तो उस उनकी मृत्यु हो गई थी। तो उसके बाद वह दो भाई थे, उसकी माता क्या है मछली का काम करती थी और बेचती थी और वह सिर्फ उतना ही अर्न कर पाते थे जितना कि उनकी खाने के लिए हो सके। उसके बाद उसकी मम्मी भी बीमार पड़ गई और वह कुछ नहीं कर सका। मतलब यह है, इससे हम इसमें एनालिसिस इतना ही है कि जो अगर हम किसी के ऊपर अच्छी इन्वेस्टमेंट, किसी भी पीपल के ऊपर या किसी भी चाइल्ड के ऊपर अच्छे से इन्वेस्टमेंट करें, उसका अच्छे से केयर करें, ध्यान रखें, तो क्या है वो आगे चलकर क्या है हमारी जो अपनी डेवलपमेंट अच्छे से कर लेता है, स्किल सीख लेता है, तो उसकी डेवलपमेंट अच्छे से हो जाती है। In the two case study भी मतलब हमने ये स्टोरी पढ़ी, इसलिए क्या है, he lacked the means to visit the doctor. Sakal required a degree in computer programming. Sakal found a job in a private firm while Vilas continue with the same work as his mother is earned a income. मतलब इतना ही अपनी फैमिली को ये सपोर्ट कर पाता था। In the case of Sakal, several years of education added to the quietly quality of labour. सकल के मामले में क्या है, वर्षों की शिक्षा ने उसने श्रम की गुणवत्ता, उसने क्या कही फिर अपने एजुकेशन की जो क्वालिटी है उसको और ज़्यादा बढ़ाया। और फिर क्या क्या इन एनहांस्ड his total productivity, और उससे क्या है उसकी जो प्रोडक्टिविटी है उसमें भी क्या हुई, इंक्रीज हुई, एनकेस्ड हुई वो भी। Total productivity add to the growth of the economy. This is turn to pay individual through salary in the some other form of his choice. उससे क्या है उसको और उसकी जो इंडिविजुअल इनकम थी देश की वृद्धि में वह क्या है योगदान देता रहा। इसके बदले में व्यक्ति के वेतन के रूप में या फिर पसंद के लिए किसी दूसरे रूप में प्रतिफल मिलता है। In case of Bilas there could not be any education or health care in the early part of his life. और यही बिलास को उसके जीवन की आरंभिक भाग में कोई शिक्षा या स्वास्थ्य सेवा नहीं मिल सकी। वह अपनी माँ की भांति मछलियाँ पकड़कर वेतन पाता रहा। ये इन दो दोस्त की कहानी थी। अब इसमें एक कहानी है। Countries like Japan have invested in human resource. They did not have, have any natural resource. Those countries are developed rich. They import the natural resource needed in their country. How did they become rich developed? They have invest on people, especially in the field of education and health. These people have made efficient use of the resource like land and capital efficiency and the technology Evolved by people have made these countries rich developed. जैसा कि एक जापान कंट्री है, वहाँ क्या है, मानव संसाधन मतलब पीपल रिसोर्सेज के ऊपर क्या है, इन्वेस्ट किया जाता है बहुत ज़्यादा। उनके पास कोई जो नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है। क्या यह विकसित धनी और ये क्या है, एक डेवलप्ड, वेल डेवलप्ड कंट्री और रिच कंट्री है, ठीक है। वह अपने देश के लिए क्या है, आवश्यकता, आवश्यक प्राकृतिक संसाधनों का क्या करती है, मतलब जो नेचुरल रिसोर्सेज है उनका क्या करती है, ये इंपोर्ट करती है, दूसरे कंट्रियों से लेके आती है। और क्या है, अब इसके में दिया है कि वह करता है, वह कैसे जो है रिच बने और कैसे डेवलप्ड हुए, विकसित बने। उन्होंने लोगों में विशेष रूप में से जो उन्होंने क्या किया, जो पीपल है उनके ऊपर स्पेशली जो पीपल है उनके ऊपर इन्वेस्ट किया, एजुकेशन, उनकी एजुकेशन के ऊपर और हेल्थ के ऊपर, जिससे कि क्या है वो बहुत कुशल बन गए, मतलब क्या बन गए वो एफिशिएंट बन गए, रिसोर्स बन गए। और जो कुशलता और इंडस्ट्रीज एफिशिएंट टेक्नोलॉजी है उन्होंने क्या है उस देश को क्या बना दिया, रिच और डेवलप बना दिया। मतलब क्या है, सिंपल सी बात है कि अपनी कंट्री को डेवलप बनाने के लिए क्या है, हमें ह्यूमन को, पीपल को जो है अपनी पॉपुलेशन को है उनको क्या करना है, डेवलप करना है, उनको education, good education, good health, उनका हेल्थ केयर मतलब सब कुछ प्रोवाइड करवाना, उनको ट्रेन करना है ताकि वह हम हमारी कंट्री भी क्या है डेवलप हो सके।